नमस्कार दोस्तों, मैं तन शर्मा एक बार फिर स्वागत करता हूं आपका अपने इस एजुकेशनल चैनल Agriculture Gurudev पर। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है क्योंकि इसमें मैं वो सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर आया हूं जो आपके प्रत्येक एग्जाम में आने की संभावना सबसे ज़्यादा है। तो दोस्तों समय को बर्बाद ना करते हुए चलते हैं अपने वीडियो की ओर। इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें। चलिए चलते हैं क्वेश्चन की ओर। दोस्तों पहला है, father of agronomy is Peter Decker जी। एग्रोनॉमी के पिता जो है वो पीटर डेक्रेसन जी कहलाते हैं। Doctor Bivant Rajesh is the founder of relay cropping. Doctor Bivant Rajesh is the founder of relay cropping, यानी कि रिले क्रॉपिंग के जो फादर हैं वो या जो फाउंडर हैं वो कौन है? डॉक्टर बिवंत राजेश हैं। रिले क्रॉपिंग को रिले क्रॉपिंग क्या होती है और कैसे इसमें हम आ, फसलों को उगाते हैं। दोस्तों रिले क्रॉपिंग का जो कंसेप्ट है आ, वो रिले क्रॉपिंग का कंसेप्ट है आपका रिले रेस के समान। रिले क्रॉपिंग किस तरीके की होती है? रिले रेस। तो आप पहले ये समझिएगा रिले रेस क्या होती है, फिर अपन समझेंगे रिले क्रॉपिंग क्या होती है। रिले रेस को समझिएगा। रिले रेस में क्या होता है कि एक रेस इस पॉइंट से स्टार्ट हो रही है और इस रेस में तीन या चार कंटेस्टेंट होते हैं। ये रेस में यहाँ पे प्रत्येक खिलाड़ी का सदस्य दौड़ना चालू करता है और दौड़ते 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 हुए जैसे सर्कल में आता है तो यहाँ उसकी पारी के प्रत्येक सदस्य खड़े हुए हैं। मान लीजिए सपोज ये कोई व्यक्ति ए है, ये यहाँ से दौड़ता हुआ आएगा, दौड़ते दौड़ते कहाँ तक आएगा? यहाँ तक आएगा और यहाँ इसी पारी का एक ए पारी का एक सदस्य खड़ा हुआ है ए टू। ये ए वन था, यहाँ कौन सा खड़ा हुआ है? ए टू। तो ये क्या करेगा, ये यहाँ से यहाँ तक आएगा और यहाँ पे रुक जाएगा और यहाँ से कौन दौड़ना चालू कर देगा? ए टू। ए टू दौड़ेगा और ए टू यहाँ पे जाएगा। यहाँ एक तीसरा सदस्य खड़ा हुआ है ए थ्री, ये क्या करेगा, ए थ्री के पास जाएगा और रुक जाएगा और ए थ्री यहाँ से दौड़ना चालू करेगा और कहाँ तक चला जाएगा? एंड तक चलाया जाएगा। तो यहाँ तक जाने में रेस किसने कवर की, कंप्लीट की? ए थ्री ने, ठीक है। और लेकिन ये रेस किसकी थी? ये चारों लोगों की रेस थी। ये ए वन क्या करेगा, यहाँ से आएगा ए टू के पास जाएगा, ए टू यहाँ से आएगा ए थ्री के पास जाएगा, ए थ्री कहाँ जाएगा, रेस को कंप्लीट कर लेगा। दोस्तों इसमें क्या होता है कि जैसे ये ए वन आएगा, ए वन कहाँ तक जाएगा, जस्ट यहाँ तक, और यहाँ पे रुकेगा नहीं। ए वन ए टू के लिए रुकेगा नहीं, वो आएगा एकदम दौड़ते हुए आएगा और दौड़ते हुए ए टू आगे चला जाएगा। इसी प्रकार से रिले क्रॉपिंग होती है। रिले क्रॉपिंग में हम किसी एक फसल की सोइंग करते हैं और उस सोइंग को चली जाती है आगे। जब उसकी हार्वेस्टिंग का टाइम आता है तो हार्वेस्टिंग के टाइम पर क्या होता है कि यहाँ पर जैसे ही इसकी हार्वेस्टिंग होने वाली होती है उससे पहले ही हम ए टू को लगा देते हैं। इससे पहले हम किसी दूसरी फसल को लगा देते हैं। अब यह फसल आगे जाएगी और इसकी हार्वेस्टिंग होने का टाइम होगा, उससे पहले ही हम यहाँ पे एक नई फसल को यहाँ पे लगा देंगे। इस फसल को लगाने से जब ये आगे जाएगी और इसका हार्वेस्टिंग का टाइम होगा उससे पहले ही हम एक नई फसल को यहाँ लगा देंगे। इस तरह की खेती की जाती है, रिले क्रॉपिंग कहलाती है। इस प्रकार की खेती में हम एक वर्ष में तीन या चार फसलों को लेते हैं। क्लियर? तो आपको समझ में आ गया होगा रिले क्रॉपिंग। चलते हैं अपने स्लाइड की ओर। तो दोस्तों देखिएगा, the director of cropping system research is located as Modipuram Meerut Uttar Pradesh. आपसे पूछा जाता है कि जो रिले क्रॉपिंग का क्रॉपिंग सिस्टम का जो रिसर्च सेंटर है वो कहाँ पे है? मोदीपुरम मेरठ उत्तर प्रदेश में है। Scientific study of mixed cropping, scientific study of mixed cropping, scientific study of mixed cropping firstly done by Lafitte. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है कि आपके एग्जाम में कि scientific study of mixed mixed cropping scientific study सबसे पहले किसने की थी? लाफिट्ज ने की थी। और कब की थी? 1982 में, सॉरी 1928 में, 1928 में की थी। Relay cropping concept by derived from relay race, कहाँ से लिया गया? रिले रेस से लिया गया। अभी मैंने आपको बताया रिले क्रॉपिंग कहाँ से लिया गया है, रिले रेस से। National resources management is an example of sustainable agriculture. वो ये कह रहे हैं कि नेशनल रिसोर्सेज मैनेजमेंट एक किसका एग्जाम्पल है? सस्टेनेबल एग्रीकल्चर, टिकाऊ खेती का एक तरीका है, एक एग्जाम्पल है। आपको पता होगा दोस्तों टिकाऊ खेती में क्या होता है। टिकाऊ खेती में हम इस तरीके से खेती करते हैं कि हमारी जो ज़मीन है वो आने वाले समय तक उपयोगी बनी रहे। और ये जो सस्टेनेबल एग्रीकल्चर के अंतर्गत हम नेचुरल रिसोर्सेज जो है उनको हम एक तरीके से मैनेज करते हैं जिससे क्या हो, भूमि खराब होने से बच जाए। Cropping system is component of farming system. When the crop are, are sown to supplement to a of yield of the main crops. दोस्तों बहुत अच्छे समझिएगा, when the sub crop are sown to supplement of yield of a main crop, the sub crops known as augmenting crop. Augmenting crop दोस्तों अच्छे समझिएगा, अभी मैं आपको क्लियर करता हूं। देखिएगा दोस्तों यहाँ पे क्या होता है कि सप्लीमेंट, ये वर्ड आ रहा है सप्लीमेंट, इससे आप याद रखेंगे। आपने सुना है आप जिम जाते हो, जिम जाके क्या लेते हो? सप्लीमेंट। सप्लीमेंट क्या करता है? बॉडी की ग्रोथ करने में सहायता करता है। बॉडी ग्रोथ नहीं करता, बॉडी ग्रोथ करने में सहायता करता है। प्रोटीन सप्लीमेंट लेते हैं तो वही सप्लीमेंट है ये प्रोटीन सप्लीमेंट। क्या है? When a sub crop are sown to supplement of yield of main crops. जब कोई एक फसल मेन क्रॉप्स की यील्ड को बढ़ाने के लिए सप्लीमेंट के रूप में दी जाती है तो उस क्रॉप को क्या कहा जाता है? आर्गुमेंटिंग क्रॉप कहा जाता है। जैसे दोस्तों समझिएगा, मैं बात करूं मध्य भारत की, तो मध्य भारत में क्या करते हैं, ये मध्य प्रदेश की बात करूं तो यहाँ पे क्या करते हैं हम लोग बरसीम को बोते हैं और बरसीम की पहली कटाई होने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, थोड़ी देर में होती है, छोटी छोटी रहती है। तो क्या करते हैं, बरसीम के साथ में हम जंगली पालक या सरसों, राई बोलते हैं जिसे, उसका प्रयोग करते हैं, जिससे उसकी पहली कटाई जल्दी हो जाती है। वो क्या होता है, जल्दी ग्रोथ करने लगती है। हालांकि उसकी ग्रोथ से बरसीम पर या लूसन पर कोई इफेक्ट नहीं आया, लेकिन उसकी पहली कटाई जल्दी होने से उस पर इफेक्ट आ गया, इसलिए इसे क्या कहते हैं, आर्गुमेंटिंग क्रॉप्स कहते हैं। The main crop of, next पे चलते हैं, जब main crop is grown in the central surrounding by hardly और थ्रोनी क्रॉप्स। वो ये कह रहे हैं कि जब मेन क्रॉप कहाँ पे सेंटर में यानी कि मध्य में उगाई जाए और उसके आसपास हार्डली और थ्रोनी यानी कांटे वाली फसल उगाई जाए, थ्रोनी यानी कांटे वाली फसल of the sub crop is known as guide crop, उसे क्या कहा जाता है, गाइड क्रॉप कहा जाता है। मतलब सिंपल से समझिएगा, हमने अपने खेत में कोई ऐसी फसल ली जिस फसल को मनुष्य के द्वारा या पशुओं के द्वारा हानि पहुंचती हो, पशु जाकर उसमें चर जाते हों या मनुष्य के द्वारा हानि पहुंचती हो, तो हम उसके आसपास कोई ऐसी फसल ले लेंगे जो कांटे वाली है। जैसे मैं आपको सिंपल से एग्जांपल बताता हूँ, जैसे मान लीजिए कि हमने अपने एक खेत में भिंडी बोई है, तो भिंडी के सराउंडिंग मान लीजिए हमने यहाँ पे क्या लगाया है, भिंडी लगाया है, तो भिंडी के सराउंडिंग खेत में चारों तरफ हम क्या कर देंगे, कुसुम लगा देंगे। कुसुम क्या होती है, कांटे वाली फसल होती है। कांटे वाली फसल की वजह से जो पशु उसमें एंट्री करने वाले हैं वो एंट्री नहीं करते, तो इस तरह की फसलों को क्या कहा जाता है, गाइड क्रॉप कहा जाता है। नेक्स्ट चलिएगा, the yield of both crop grown together are found to be higher than the yield of their pure crops of unit area, such crop is known as synergetic crops. Simple समझिएगा, मैं आपको समझाता हूं। वो ये कह रहे हैं कि जब किसी एक फील्ड में दो फसलों को हमने एक साथ बोया, कितनी फसलों को बोया, दो फसलों को। जब एक फील्ड में हमने दो फसलों को बोया तो उन दोनों फसलों से जो हमें यील्ड प्राप्त होगी वो यील्ड उसी खेत में किसी एक सिंगल फसल से होने वाली यील्ड से ज़्यादा होगी। तो ऐसी दो फसलों को हम कौन सी फसलें कहते हैं, सिनर्जेटिक क्रॉप। सिनर्जेटिक का मतलब होता है जो टोटल यील्ड है वो क्या हुई, मेन क्रॉप की कंपेयर में बढ़ गई, इसे हम क्या कहते हैं, सिनर्जेटिक क्रॉप्स कहते हैं। याद रखेंगे दोस्तों, सिनर्जेटिक क्रॉप्स क्या होती है, जब दो ऐसी फसलों को लगाते हैं जिससे शुद्ध फसल की तुलना में अधिक उत्पादन प्राप्त हो जाता है, उसे क्या कहते हैं, सिनर्जेटिक क्रॉप। एक बार फिर अच्छे से दोस्तों मैं एक बार बताता हूं, आर्गुमेंट क्रॉप क्या होते हैं, जब किसी ऐसी फसल को मुख्य फसल के साथ लगाया जाए जिससे मेन फसल की यील्ड बढ़ जाए, जिससे मेन फसल की ग्रोथ बढ़ जाए, उसे क्या कहते हैं, आर्गुमेंटिंग क्रॉप। क्लियर। जैसे अभी मैंने आपको बताया था बरसीम के साथ में हमने जंगली पालक लगा दी। सेकंड वन कह रहे हैं गाइड क्रॉप। गाइड क्रॉप क्या होती है, फिर एक बार देखेंगे, गाइड का मतलब होता है गाइड करना, रक्षा करना। बैंक के बाहर गार्ड खड़ा रहता है, वो क्या करता है, रक्षा करता है, कहीं कोई ऐसा व्यक्ति ना चला जाए उसमें जिसे नहीं जाना है। तो गाइड क्या हो गया, सेम टू सेम वही है। गाइड क्या है, ऐसी फसल जब मुख्य फसल के चारों ओर हम ऐसी फसल लगा देते हैं जो फसल मुख्य फसल से, मुख्य फसल की कीटों से और मनुष्य से रक्षा करती है, उसे क्या कहते हैं, गाइड क्रॉप कहते हैं। क्लियर। यहाँ पे एक बहुत अच्छा उदाहरण है इंसेक्ट के लिए गाइड क्रॉप का। यहाँ पे क्या करते हैं, कभी-कभी कपास के चारों ओर भिंडी भी लगा देते हैं। मान लीजिए ये सेंटर में क्या लगा हुआ है, कपास, और कपास के चारों ओर क्या लगा दी, भिंडी। तो क्या होता है दोस्तों समझिएगा, कपास में इंसेक्ट बहुत ज़्यादा आते हैं और कपास और भिंडी एक ही फैमिली की है। कपास और भिंडी दोनों कैसे हैं, एक ही फैमिली के हैं। तो जो कपास के इंसेक्ट हैं वही इंसेक्ट किसमें लगते हैं, भिंडी में। वही इंसेक्ट किसमें लगेंगे, सॉरी, वही इंसेक्ट किसमें लगेंगे, भिंडी में। तो क्या होता है, जब इंसेक्ट बाहर से आ रहा है, किसी दूसरी फील्ड से आ रहा है, तो वो बाहर भिंडी ज़्यादा रसीली होती है एज कंपेयर टू कपास, तो वो क्या करेगा, वो इंसेक्ट भिंडी पर ही रह जाता है, कपास तक नहीं जा पाता। इस तरह की क्रॉप्स को क्या कहा जाता है, गाइड क्रॉप। आगे चलते हैं सिनर्जेटिक क्रॉप। जब एक, जब दो फसलों की उपज जो है वो मुख्य फसल की तुलना में बढ़ जाए तो उसे कहते हैं सिनर्जेटिक। नेक्स्ट है what is the cash crop. Cash crops होती है those crops which may be sold directly from the field without processing like vegetables, potato etc. वो ये कह रहे हैं कि ऐसी फसल जिस फसल को डायरेक्टली फील्ड से ही विदाउट प्रोसेसिंग, मतलब उसका हम रूप परिवर्तित नहीं करते, उसको स्टोर नहीं करते, डायरेक्ट फील्ड से ही बेच देते, उस तरह की क्रॉप्स को क्या कहा जाता है, कैश क्रॉप्स कहा जाता है। या मैं दूसरी भाषा में आपको सिंपली समझाऊं, ऐसी क्रॉप जिसका उपयोग मनुष्य अपने खाने की यूज में कम करके मार्केट के लिए ज़्यादा करता है, उसे क्या कहते हैं, कैश क्रॉप कहते हैं। जैसे वेजिटेबल्स अगर हमने प्रोड्यूस की हैं तो वेजिटेबल्स डेली यूजेस के लिए थोड़ी सी हम अपने घर पे लाएंगे, बाकी वेजिटेबल क्या कर देंगे, बेच देंगे, तो इसे क्या कहते हैं हम, कैश क्रॉप कहते हैं, जिससे बेच के हमें पैसा मिले, नगद पैसा मिल जाए। ठीक है, जैसे गेहूं है तो गेहूं क्या करता है किसान, अपने खाने के लिए एक बड़ा पार्ट, एक बड़ा अमाउंट अपने खाने के लिए रखता है भविष्य में खाने के लिए, और कभी-कभी उसको स्टोर करके भी रख लेता है कि बाद में बेचेगा, लेकिन सब्जियों के साथ में ऐसा नहीं कर सकता, पटोटे के साथ में ऐसा नहीं कर सकता। तो ये सारी क्रॉप्स कैसी होती है, कैश क्रॉप्स कहलाती हैं। नेक्स्ट देखिएगा formula of cropping intensity. Formula of cropping intensity क्या होता है, total cropping area upon total sown area into hundred. कुल कृषि क्षेत्रफल यानी ऐसा क्षेत्रफल जिसमें कृषि की जा रही है और ऐसा क्षेत्रफल जो कृषि योग्य है, उसके अनुपात को क्या होता है, क्रॉपिंग इंटेंसिटी बोलते हैं। The growing of two or more crops on the same field in a year is called multiple cropping. वो ये कह रहे हैं कि जब एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसलों को बोया जाता है तो उसे क्या कहते हैं, मल्टीपल क्रॉपिंग, बहुफसली सस्यन। ठीक है, बहुत सारी फसलों को एक साथ बोना। The practice of raising grasses of pasture is also known as ley farming. वो ये कह रहे हैं कि जब हम क्या करते हैं कि किसी खेती में या अपनी फील्ड में या तो घास उगाएं हम या फिर चारागाह के लिए छोड़ें। जब अपनी खेती को या तो घास लें या चारागाह को छोड़ें तो ऐसी फार्मिंग को क्या कहते हैं, ले फार्मिंग कहते हैं। क्या कहते हैं, ले फार्मिंग। ठीक है, जैसे मान लीजिए हमारा पास कोई ऐसा फील्ड है जो बंजर टाइप में है, उसमें क्या होता है, उत्पादन कम होता है, तो हम क्या करते हैं उसको ऐसे ही छोड़ देते हैं, उसमें घासेस वगैरह लगाते हैं, ग्रासेस लगा देते हैं, ग्रासेस लगा देते हैं उसको डायरेक्ट ऐसे ही फील्ड पर उस पर क्या करते हैं, पशुओं को चराते हैं। तो इस तरह के खेती को क्या कहते हैं, ले खेती कहते हैं, ले फार्मिंग कहते हैं। In India maximum acres of production of wheat is Uttar Pradesh. Bharat में सबसे ज़्यादा एरिया ऑफ प्रोडक्शन है वीट का, वो कहाँ पे है, उत्तर प्रदेश में है प्रोडक्शन। लेकिन दोस्तों अगर यही प्रोडक्टिविटी की बात करें तो प्रोडक्टिविटी कहाँ पे है, पंजाब में है। प्रोडक्टिविटी कहाँ पे है, पंजाब में।
प्रोडक्शन कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में। और प्रोडक्टिविटी कहाँ पे है? पंजाब में। The types of fruits of wheat is caryopsis. जो, अ, आलू का, अ, फल का प्रकार है वो क्या है? कैरियोप्सिस है। The optimum temperature of ideal, uh, generation of wheat is 20 to 25 degree Celsius. ठीक है, गेहूं के उचित अंकुरण के लिए जो टेम्परेचर होना चाहिए वो 20 से, अ, 25 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए। Norin ten gene was brought to USA by S C Sullivan in 1984। Norin ten जो, अ, वीट की, अ, जो जीन था वो जीन को हमने यूएसए से खरीदा था और कब खरीदा था? 1984 में, 1984 में खरीदा था। The dwarf winter variety of wheat first developed through using Norin ten gene by doctor O A Bogle. O A Bogle एक साइंटिस्ट हैं, वो कहाँ के थे? यूएसए के। उन्होंने सबसे पहले नॉरिन टेन जीन का प्रयोग कर कर, नॉरिन जीन का प्रयोग कर कर ड्वार्फ वैरायटी डेवलप की। Triple gene dwarf variety was release in 1970। 1970 में ट्रिपल जीन वैरायटी हमें, अ, देखने को गेहूं की मिली। तो ये मैंने क्लियर कर दिया है, आप इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Centre zigzag axis of wheat is called rachis. दोस्तों आपने देखा होगा जो गेहूं की बाली होती है वो ऐसे जेड आकार की होती है, हल्की सी इस तरह की होती है। तो ये जो है इसको, इस संरचना को क्या बोलते हैं? रेचिस बोलते हैं। ठीक है, आगे देखिएगा, Mexican dwarf wheat was involve doctor N E Borlaug. जो मैक्सिकन गेहूं है जिसे हम पिसिया गेहूं बोलते हैं, ये जो है डॉक्टर, अ, नॉर्मन बोरलॉग ने इसे, अ, इन्वॉल्व किया था, खोजा था। Single gene dwarf variety are Sonalika, Girija, UP 262, W L one double seven double one, Larma Rajo sixty four A. Which is dual gene dwarf variety, uh, of wheat H D double two zero four, Janak U P two one five, Pratap, Kalyan Sona, Arjun Sonara 64। Next चलते हैं, the protein found in wheat flour which is helpful for chapati making, gluten. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई एग्जामों में आ चुका है और प्रत्येक एग्जाम में इसकी आने की संभावना बहुत ज़्यादा है। वो ये कह रहे हैं कि जो आपका गेहूं का एक, गेहूं का जो आटा होता है उसमें एक प्रोटीन होता है ग्लूटेन नाम का, जो क्या करता है चपाती मेकिंग, रोटी बनाने में हमारी सहाय, मदद करता है। नहीं तो आपने देखी होगी अदर जो बाजरे की या मक्की की रोटी बनाई जाती है वो उनमें क्रैक आता है बीच में, लेकिन जब गेहूं की रोटी बनाते हैं तो इनमें क्रैक नहीं आता। कौन सी प्रोटीन की वजह से? ग्लूटेन की वजह से। The toxic alkaloid found in the leaves of sorghum is dhurrin और एच सी एन। बहुत इंपॉर्टेंट है कि जो, अ, सोरघम होता है उसके पत्तियों में एक हाइड्रो, एक, अ, विषाक्त, एक जहर पाया जाता है जिसे धुरीन या एच सी एन नाम से जानते हैं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और ये कई एग्जामों में पूछे जाने क्वेश्चन। वैसे मैंने ये जो क्वेश्चन समावेश किए हैं वो ये वो क्वेश्चन है जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं। H C, C H S one was release the first dwarf sorghum hybrid in 1964। स-, हाँ, ये क्या बोलते हैं आपकी सोरगम की पहली जो ड्वार्फ हाइब्रिड वैरायटी है वो 1964 में, 1964 में डेवलप की गई।
Which crops is known as a camel crops, तो ये सॉर्गम को कैमल क्रॉप के नाम से, ऊंट फसल के नाम से भी जाना जाता है। तो ये मैं एक बार दोबारा से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, आगे चलते हैं। Native of jowar is Africa. जो ज्वार का उत्पत्ति स्थान है वो कहाँ पे? अफ्रीका में है, और अफ्रीका में इथोपिया और सूडान में। The maximum area and production of jowar is, is in Maharashtra. ज्वार का सबसे ज़्यादा एरिया और प्रोडक्शन कहाँ पे है? महाराष्ट्र में। Jowar is poor is lysine but rich in leucine. ज्वार में जो, अ, प्रोटीन होती है, आपसे पूछा जाता है कि ज्वार में कौन सी प्रोटीन ज़्यादा होती है, तो ल्यूसिन नामक प्रोटीन उसमें ज़्यादा होती है, लाइसिन की इसमें कमी होती है। The inflorescence of jowar is called panicle. ज्वार का जो इन्फ्लोरेसेंस यानी कि जो, अ, हेड होता है या जो कहें फल जिस पे लगते हैं उसे हम क्या कहते हैं? पेनिकल कहते हैं। पुष्पक्रम जो है उसका पेनिकल कहलाता है। First hybrid variety of bajra is H B hybrid brinjal, brinjal one nineteen sixty five developed at P A U Ludhiana, Punjab agriculture university Ludhiana से इसे डेवलप किया गया। Protein content in bajra eleven to twelve percent, ग्यारह से बारह परसेंट प्रोटीन होता है बाजरा में। Origin of bajra is Africa, Africa और इसका ओरिजिन जो है वो अफ्रीका में है। Bajra is sensitive to water logging and acidic soil. बाजरा जो है वो वाटर लॉजिंग और एसिडिक सॉइल में सेंसिटिव होता है। मतलब, अ, कहने का मतलब है कि बाजरा को अगर आप ऐसी फसल में करो, ऐसी खेती में करोगे जहाँ पे पानी ज़्यादा भरता है तो वो ख़राब हो जाएगा, या फिर आप एसिडिक सॉइल में करोगे तो भी वो ख़राब हो जाएगा। The largest produce, producer state of cotton is in, in India is Gujarat. Gujarat में सबसे ज़्यादा जो है कॉटन का, अ, प्रोडक्शन है। In cotton the maturity of fibre is judging by areolometer. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, H triple seven is the cultivator of cotton. H triple seven जो है वो कॉटन की एक वैरायटी है। Hybrid four is the first commercial cotton of the buyer developed by doctor C T Patel in nineteen seventy. Hybrid four पहली कमर्शियल कॉटन की वैरायटी थी जो डॉक्टर सी टी पटेल ने नाइनटीन सेवेंटी उन्नीस सौ सत्तर में डेवलप की। The leaves of cotton become reddish in colour due to decreasing nutrients uptake and moisture. Cotton की जो लीव्स है वो रेडिश हो जाती है क्योंकि जब वो, अ, डिक्रीज न्यूट्रिएंट्स अपटेक, जब वो उसका न्यूट्रिएंट्स का लेवल जो है वो कम हो जाता है और मॉइस्चर कम हो जाती है तो वो कैसी कलर की हो जाती है, रेडिश हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट is origin of cotton is from India. Cotton का ओरिजिन कहाँ पे है? इंडिया में है। Cotton is belong to Malvaceae family, cotton Malvaceae family को बिलोंग करता है। Interspecific hybrid of cotton is Hybrid six Savita and Surya. Intraspecific hybrid of cotton is inter intraspecific और इंटरस्पेसिफिक। इंटरस्पेसिफिक ये क्या बोलते हैं, हाइब्रिड है Bara Lakshmi, D C H thirty two, H B two two four. One seed of cotton has sixty thousand to eighty thousand fibres. एक जो बॉल होती है उसमें करीब साठ हज़ार से लेकर अस्सी हज़ार फाइबर्स होते हैं। जिनिंग परसेंटेज क्या है? Weight of lint upon weight of seed cotton taken from ginning. मतलब आ, क्या करते हैं इसमें जिनिंग परसेंट निकालने के लिए उसकी बॉल को तोड़ते हैं, बॉल को कलेक्ट करते हैं, जिस बॉल से हमें रेशा निकालना है। तो हम ये देखते हैं कि जो पर्टिकुलर बॉल थी उनका वेट कितना था। जैसे मान लीजिए हमने दस बॉल को टेस्ट में लिया तो वो दस बॉल जो है उनका वेट कितना है और उस बॉल में से कितना लेंथ यानी कितनी रुई निकली है। तो टोटल लेंथ का जो है वेट अपॉन टोटल सीड का weight into hundred. The removal of lower leaves which comes in contact with soil and lose their commercial value is known as priming process. Very important process है, वेरी इंपॉर्टेंट। आपकी अगर आप कोई भी अगर क्वेश्चन आपका टोबैको से आता है तो इसके आने के चांस सबसे ज़्यादा है। प्राइमिंग, प्राइमिंग क्या होता है कि जो तंबाकू का पौधा होता है, टोबैको प्लांट जो होता है, उसकी जो लोअर लीव्स हैं वो नीचे टच में आ जाती हैं सॉइल के, जिससे वो क्या होता है, गंदी हो जाएंगी, इसकी वैल्यू गिर जाएगी। तो उनको प्राइमिंग करते हैं, उनकी पहली जो फर्स्ट लीव्स होती है नीचे की, उनको हम हटा देते हैं। इस मेथड्स को क्या कहते हैं, प्राइमिंग कहते हैं। Priming method is use in cigarette and vapour tobacco, wrapper. Cigarette और जो सिगार के लिए टोबैको यूज करते हैं उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ये थे पचास क्वेश्चन। नेक्स्ट पचास क्वेश्चन मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा, तो ये आपको बहुत ज़रूर देखना है क्योंकि ये क्वेश्चन वो है जो आपके प्रत्येक एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं नए वीडियो।